अब जैसे लोग कहते हैं कि ये ज्यादा oxygen दे रहा है ये ज्यादा oxygen देता है वो कम oxygen देता है ये ज्यादा देता है देखे एक चीज़ आपको मैं आप ध्यान से इस चीज़ को समझियेगा अब जैसे ये पता है ये बहुत बड़ा है ठीक है तो जितना surface area है उसी हिसाब से oxygen आएगा money plant है इसके काफी अच्छे पत्ते होते हैं उसी हिसाब से इसका oxygen आएगा हना zedex plant होता है उसके चोटे-चोटे पत्ते होते हैं वो अपने हिसाब से oxygen देगा पीपल का जो पौदा होता है पीपल का बड़ा वरिक्ष होता है बर्गत का बड़ का वरिक्ष जो है बोड़ का वरिक्ष जिसको बूलता है उसके बहुत अंगिनफ मिलियन्स और लीव्ज होते है शीशम हुआ नीम हुआ उसके बहुत पत्ते होते है तो उसका जो ग्रीन कव इसा oxygen नहीं देता, ये oxygen नहीं देता, ऐसा नहीं है, सब oxygen देते हैं, कोई भी चीज जो हरी होगी, हरी मतलब plant में, वनस्पती में, चाहे वो आपका बाजरा हो, चाहे वो आपका मक्कई हो, चाहे आपका साग सबजी हो, हरी सबजियां हो, सब oxygen देती हैं, कोई भी चीज हरी वो आपको oxygen देगी, लेकिन हाँ, क्योंकि इसका surface area कम होता है, इसका surface area proportionally, relatively, comparatively, बड़े विर्ख्शों के साथ, इसलिए हम कहते हैं, यह कम oxygen देते हैं और वो ज़्यादा oxygen देता है, oxygen तो हर पता oxygen देता है, तो यह थोड़ा सा, इस principle को आप समझेए, जो amount of oxygen given out is directly proportional to the, आपका जो surface area, जो green surface area, आपका leaf का surface area, उतनी मात्रा में oxygen निकलता है, तो आप अपनी, जितनी ज़्यादा हर्याली करेंगे घर में, उतनी ज़्यादा मात्रा में आप oxygen create करेंगे, तो हर, मैं समझता हूँ, हर citizen को, हर भारतिय को, हर planet के, हर निवासी को, अपनी oxygen की जो requirement है, वो खुदी generate करनी चाहिए, मशीनों की क्या ज़र्वत है, आप अपना indoor plants भी रखिये, थोड़ा outdoor plants, garden plants भी रखिये, बैलकन ये terrace में भी रखिये, और अपनी जो oxygen की requirement है, आप खुदी produce कीजिए, भाकी तो पेड़ भरिक्ष्ट बगरा तो हैं ही, आप जब बाहर जाएं, तो वो भी खुब लगाएं महां पर,